हेलो और welcome to study news. International border पर रेडियो एक्टिव प्रोडक्ट्स की अवैध तस्करी को रोकने के लिए और उन्हें डिटेक्ट करने के लिए Bharat radiation detection equipment RDE खरीदने के बारे में सोच रहा है। परमाणु उपकरणों के लिए आवश्यक सामग्री की किसी भी तस्करी को रोकने के लिए border crossing, integrated check post और लैंड पोर्ट्स पर RDE यानी radiation detection equipment से इन्हें लैस किया जाएगा। क्योंकि जब भी इंटरनेशनल मार्केट से या इंटरनेशनल टेररिस्ट इन रास्तों से किसी भी प्रकार के रेडियो एक्टिव प्रोडक्ट्स इंडिया में लाने की कोशिश करेंगे तो ये इक्विपमेंट इन्हें डिटेक्ट कर लेगा। ये सिक्योरिटी स्टेप भारत के इंटरनल सिक्योरिटी एबिलिटी को बढ़ाएगा। तो जानेंगे इसके बारे में कि radiation detection equipment क्या होता है, ये किस प्रकार रेडियो एक्टिव प्रोडक्ट को डिटेक्ट करता है और मेड इन इंडिया के तहत डिटेक्शन इक्विपमेंट की क्या प्रोग्रेस है। सो लेट्स स्टार्ट. तो भारत सरकार अपने इंटरनेशनल बॉर्डर्स सिक्योरिटी को लेकर काफ़ी गंभीर है और इन्हीं बॉर्डर से होने वाले रेडियो एक्टिव प्रोडक्ट्स की अवैध तस्करी का पता लगाने के लिए और तस्करी को रोकने के लिए ऐसे सभी स्थानों पर जहां से तस्करी हो सकती है वहां radiation detection equipment RDE लगाए जाएंगे। बात करें मेड इन इंडिया की तो हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने defence research and development organisation DRDO के अंतर्गत होने वाले 108 मिलिट्री सिस्टम्स और subsystems जैसे navigation radars, tank transports और missile के design, develop और manufacture के बारे में जानकारी दी है। ये सभी चीज़ें मेड इन इंडिया के तहत बनाई जाएंगी। अब बात करते हैं radiation detector वर्क कैसे करता है। पहले तो ये जान लीजिए कि radiation detector दो प्रकार के होते हैं। एक होता है जो रेडियो एक्टिव प्रोडक्ट के विकिरण को डिटेक्ट करता है, इसे scintillation detector कहते हैं। इस डिटेक्टर का बेसिक प्रिंसिपल है कि इस, इस इक्विपमेंट में scintillates लगे होते हैं, जिसमें नॉर्मल तौर पे sodium-iodide का उपयोग किया जाता है और फिर इस इक्विपमेंट के आगे ग्लास लगा होता है जिसमें से विकिरण गुजारी जाती है और फिर जब प्रकाश सेंटिलिएट से टकराता है तो रीडिंग प्राप्त होती है, जिससे पता किया जा सकता है कि ये एक रेडियो एक्टिव प्रोडक्ट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पिक्चर में ये डिटेक्टर इक्विपमेंट इस प्रकार के होते हैं। दूसरा होता है gasfill detector. ये इक्विपमेंट उस स्थान की हवा से रेडियो एक्टिव प्रोडक्ट के होने या वहाँ पर रेडियो एक्टिव जोन होने का पता लगाता है। यहाँ पर आप इस ग्राफ में देख सकते हैं, इस इक्विपमेंट में आगे एक cathod detector सिलेंडर लगा होता है जिसमें से गैस गुजरती है और हवा में जितने भी पॉजिटिव आयंस होते हैं वो cathod detector सिलेंडर में ही चिपक जाते हैं और सिर्फ नेगेटिव आयंस एनोड तक पहुंचते हैं और इसी से वोल्टेज सोर्स के द्वारा रेडियो एक्टिव प्रोडक्ट्स को मेज़र किया जाता है। यहाँ पर इस फोटो में देख सकते हैं, ये है gasfill detector. DRDO एक सिक्योरिटी व्हीकल बना रहा है, इसमें रेडियो एक्टिव detector इक्विपमेंट लगाए जाएंगे। ये mountain foot bridge, modular bridge और इसमें माइंस इक्विपमेंट लगाए जाएंगे ताकि इसे आसानी से कहीं भी ले जाया जा सके और रेडियो एक्टिव डिटेक्शन किया जा सके। इस व्हीकल को एंटी टेररिस्ट व्हीकल भी कहा जाता है। तो भारत अपनी border security बढ़ाने के लिए इसी प्रकार की रेडियो एक्टिव detection equipment खरीदने वाला है। तो ये थी पूरी जानकारी रेडियो एक्टिव detection equipment के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.